बस एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, स्टार्ट है, कर दिए। Good evening to all of you. आ जाइए आप लोग ताकि आज का सेशन हम लोग शुरू कर सकें। तो जैसा कि लास्ट क्लास में हम लोगों ने जो नदियां हैं, नदियों के संदर्भ में शुरू की थी चर्चा, हालांकि उस पर चर्चा प्रारंभ ही हुई थी, ठीक है। तो आज हम लोग सबसे पहले नदियों के बारे में, विभिन्न जो नदियां हैं, नदियां उनका उद्गम, नदियां कहाँ गिरती हैं, किस प्रकार की संरचनाओं का निर्माण करती हैं, ठीक है, उनकी लंबाई क्या है, उनकी सहायक नदियां क्या हैं, तमाम ऐसे मुद्दों पर जो नदी या अपवाह तंत्र से संबंधित मुद्दा है उस पर आज हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं अपवाह तंत्र। ड्रेनेज ड्रेनेज सिस्टम, ठीक है, अपवाह तंत्र की चर्चा करेंगे हम लोग, अपवाह तंत्र पर बात करेंगे, ड्रेनेज सिस्टम या अपवाह तंत्र पर बात करेंगे। आइए देखते हैं। तो इसमें ड्रेनेज सिस्टम की जब बात करेंगे तो हमने आपको बताया था कि अपवाह से तात्पर्य क्या है। अपवाह से तात्पर्य है कि किसी भी नदी के उद्गम से लेकर एक ऐसा बिंदु जो उद्गम, जहां से नदी का क्या है उद्गम होता है, जहां से नदी का निकास होता है, जहां नदी जहां से उद्गम करती है, निकलती है, वहां से लेकर, वहां से लेकर ये पूरा सागर है, वहां से ले लेकर, ठीक है, इधर आप देखिए सागर में, यानी ये आपका मुहाना है, नदियों का क्या है मुहाना, नदियों का मुहाना। जहां नदियां सागर में गिरती हैं, अपना जल छोड़ती हैं, उसको मुहाना कहते हैं। और हमने कहा था कि जो उद्गम से लेकर यहां मुहाने तक नदी जो बहती है वो किसमें, एक ये द्रोणी है, ये एक अवतल द्रोणी है, ये अवतल, ऐसे अवतल प्रकार की क्या है द्रोणी, अवतल द्रोणी में, किसमें? एक अवतल द्रोणी में, एक अवतल द्रोणी में ये बहती है। और इसमें हमने कहा था कि नदी जब बहती है अपने उद्गम से लेकर मुहाने तक जब नदी जाती है तो उसमें इस क्रम में बहुत सारी नदियां जो है इसके, ठीक है, ऊपरी भाग में बहुत सारी नदियां यानी इसकी सहायक नदियां होंगी, सहायक नदियां होंगी जो मुख्य नदी से आकर मिलती हैं। तो जो मुख्य नदी से आकर मिलती हैं वो सहायक नदियां हैं। और उसके साथ हमने कहा कि जहां से नदी, जहां ये मुहाने जहां गिरती है वो कई भागों में, आप जैसे देख रहे हैं कई भागों में जो बट जाती है इसको वितरिका कहते हैं, वितरिका, ठीक है। ये सहायक नदियां हैं, ट्रिब्यूटरीज, और जो वितरिकाएं हैं डिस्ट्रीब्यूटरीज, डिस्ट्रीब्यूटरीज या वितरिकाएं हैं। तो इस प्रकार से आप देखें, इस प्रकार से देखेंगे तो नदियों का एक जाल है, एक तंत्र पूरा विकसित होगा। और ये जो जाल या तंत्र हमने कहा पूरा विकसित होगा, उद्गम से लेकर मुहाने तक ये पूरा का पूरा जो एक तंत्र विकसित होगा, तो इसको क्या कहेंगे आप? ये जो तंत्र, इसी को अपवाह तंत्र कहते हैं। अब भारत में जब हम अपवाह तंत्र की बात करेंगे तो हमने आपसे कहा था कि भारत में दो प्रकार के मूलतः, एक आपका उत्तर भारत का जिसको हम हिमालयी अपवाह तंत्र कहते हैं। क्या कहते हैं? हमने कहा भारत में अगर विभाजन करेंगे तो भारत में जब विभाजन करेंगे तो एक हिमालयी अपवाह तंत्र, हिमालयी अपवाह तंत्र, हिमालयी अपवाह तंत्र, और एक है आपका प्रायद्वीपीय, प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र। हिमालयी अपवाह तंत्र और प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र, दो प्रकार के प्रमुख अपवाह तंत्र हैं। अब आप देखेंगे जो हिमालयी अपवाह तंत्र है वहां जाहिर सी बात है हिमालय की ऊंचाई ज्यादा है, तो हिमालय से जो नदियां निकल कर आएंगी वहां उनको अधिकतर आप देखेंगे ग्लेशियर से जल प्राप्त होगा। तो जब ग्लेशियर से जल प्राप्त होगा हिमालयी नदियों के संदर्भ में जैसा हम बात कर रहे हैं, तो वो नदियां क्या होंगी? सदा नीरा होंगी। कैसी होंगी? सदा नीरा होंगी, क्योंकि वो ऊंचे पर्वतीय क्षेत्रों से आती हैं तो सदा नीरा होंगी वो नदियां, ठीक है। वहां जो नदियां होंगी अधिकतर वो पूर्ववर्ती प्रकार की होंगी, जो हिमालय के उत्थान से पहले या कोई एक श्रृंखला उठ गई उसके बाद आप देख रहे हो, ठीक है। Good evening Gaurav, Gaurav good evening, आ जाइए आ जाइए आप लोग आ जाइए। आज आप लोगों को लग रहा है सूचना नहीं है क्या?
गौरव क्लास की सूचना नहीं थी क्या? गुड इवनिंग, ठीक है, जुड़ जाइए आप लोग जो भी हैं, सब अध्ययन करिए, पढ़िए। तो हमने कहा कि एक तो आप देखिए जो हिमालयी तंत्र है उसकी बात हम लोग कर रहे हैं कि अंतर है हिमालयी और प्रायद्वीपीय। आपने पूरा भौतिक संरचना पढ़ी है, तो जो हिमालयी इस क्षेत्र है उसमें क्या है, ऊंचाई पर्वतों की बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ आप देखेंगे ग्लेशियरों का निर्माण हुआ, हिमनदों का क्या है, निर्माण हुआ है। तो हिमनदों का निर्माण हुआ है तो वहाँ से जो नदियाँ निकलेंगी वो हमने कहा सदा नीरा प्रकार की होंगी। क्या होंगी वो? सदा। कल ऑफ का मैसेज आया था, हाँ, इसीलिए हमें लगा कि लग रहा है कि, लेकिन दोबारा ग्रुप में आपके डाला गया था, ठीक है ना, कल ऑफ का मैसेज गया होगा लेकिन वो गलती से चला गया होगा, बाकी आपके ग्रुप में डाला गया था तो मैं समझ गया, इसलिए ठीक है। अगर आप सूचित कर पाएँ और तो सूचित करिए ताकि लोग जुड़ जाएं और पढ़ें। तो हमने कहा कि जो हिमालयी जो है, हाँ, हिमालयी जो नदियां हैं उसमें जो ग्लेशियर है, ग्लेशियर से नदियां निकलेंगी तो जाहिर सी बात है सदा नीरा होंगी, ठीक है, वर्षा का भी जल प्राप्त करेंगी और ग्लेशियर से, अब ग्लेशियर है तो हमेशा। जबकि प्रायद्वीपीय भारत में आप जानते हैं कि प्रायद्वीपीय भारत में इतनी ऊंचाई कहीं नहीं, यानी प्रायद्वीपीय जो नदियां हैं वो अधिकतर उनका उद्गम कहाँ होगा, पश्चिमी घाट से, क्योंकि प्रायद्वीपीय संरचनाएं जो हैं उसमें पश्चिमी घाट की ऊंचाई अपेक्षाकृत और वहाँ प्रायद्वीपीय भारत के में अन्य जो क्षेत्र हैं उनकी तुलना में पश्चिमी घाट की ऊंचाई ज़्यादा, तो अधिकतर नदियां पश्चिमी घाट से निकलती हैं। अब पश्चिमी घाट की लेकिन फिर भी इतनी ऊंचाई नहीं कि वहाँ कोई ग्लेशियर आपको दिखाई दे। और आप ये भी जानते हैं कि हिमालय जो है वो उसका जो अक्षांश है हिमालय, वो उत्तरी अक्षांश, अगर हिमालय को आप देखें, देखते भी चलिए, ठीक है, बाकी एक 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 करके अलग अलग नदियों को आपको हम दिखाएंगे, तो आपको अलग अलग नदियों को दिखाया जाएगा, इसलिए जो है आप बस खाली अभी जो चीज़ें हैं उनको देखते रहिए। चलिए, तो जब आप बात करेंगे, चलिए अनिल जी गुड इवनिंग, आप सब लोग आ जाइए, आ जाइए, ठीक है, ठीक है। तो हमने कहा इधर आप देख रहे हैं, यहाँ हम लोग चर्चा कर रहे हैं कि प्रायद्वीपीय और हिमालयी नदियों में क्या अंतर है। सामान्य अंतर को देखते हैं, फिर देखते हैं कौन नदी कहाँ से क्या निकलती है, ठीक। तो आपको बताया कि जो हिमालयी नदियां हैं हिमालयी अपवाह तंत्र, उसमें आप ढाल देख सकते हैं, उनका ढाल अधिकतर आप देखिए किधर से है, उत्तर से दक्षिण की तरफ। हिमालयी नदियों में जो अधिकतर ढाल है वो उत्तर से दक्षिण की तरफ, उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण, उत्तर से दक्षिण की तरफ। प्रायद्वीपीय नदियों में अधिकतर आप देखेंगे, आगे बात करेंगे, तापी और नर्मदा भ्रंश घाटी में बहती है, उनको छोड़ दीजिए, तो अधिकतर नदियाँ आप देखेंगे गोदावरी, ठीक है, कृष्णा, गोदावरी, जो आप देख रहे हैं गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, अधिकतर क्या है, पश्चिम से पूरब की तरफ चलती। अब हमने कहा कि ये जो है यहाँ देखिए ऊंचाई ज्यादा है यहाँ, तो यहाँ से क्या है, नदियाँ जो भी होंगी वो ग्लेशियर से निकलेंगी। तो हिमालयी जो नदियाँ होंगी वो कैसी होंगी, सदानीरा प्रकार की होंगी, जल हमेशा इनको मिलता रहेगा, ठीक है। हमने आपसे ये भी कहा कि ये नदियाँ अधिकतर पूर्ववर्ती प्रकार की होंगी, ज्यादातर नदियाँ कैसी होंगी, पूर्ववर्ती। पूर्ववर्ती का मतलब क्या है, पूर्ववर्ती का मतलब कि जो पहले से पूर्ववत, यानी अब उन नदियों का अस्तित्व पहले से ही था और आप कह लीजिए कि उन्होंने पर्वतों को काट कर अपना रास्ता पूर्ववत पहले की तरह बनाए रखा है, ठीक है। पर्वत का उत्थान होता गया, नदी काट कर उसको आगे बढ़ती गई, तो पूर्ववत पूर्ववर्ती नदियाँ। तो इसमें आप देखेंगे आगे हम लोग अभी बात करेंगे सिंधु नदी तंत्र का। अब सिंधु नदी तंत्र है तो सिंधु की बड़ी सारी सहायक नदी है, उसको देखेंगे एक एक करके। गंगा नदी तंत्र की बात करते हैं, इसी में है। ब्रह्मपुत्रा नदी तंत्र है, ये सब क्या है आपके मूलतः उत्तर जो नदियाँ हैं, हिमालयी नदियाँ इनमें, तो इसमें सदा नीरा होंगी, हमने कहा पूर्ववर्ती नदियाँ होंगी, इनकी लंबाई ज्यादा होगी, क्योंकि आप देख सकते हैं कि इनको कितना, यानी ये उत्तरी अक्षांश इधर की तरफ है, यहाँ से इनको पूरी तरह से यहाँ, यहाँ देखिए, यहाँ इनको पश्चिम से यहाँ इधर की तरफ जाना है, यहाँ इनको लंबा एक स्थल में लंबी दूरी तय करते हुए तब जो है, चाहे वो इधर की तरफ गिरे चाहे इधर की तरफ गिरे, लेकिन एक लंबी दूरी तय करनी पड़ती है। तो इनकी दूरी क्या है, अपेक्षाकृत अधिक, तो लंबाई जो है अपेक्षाकृत अधिक होगी, ठीक है, इनकी लंबाई भी अपेक्षाकृत अधिक होगी। इसके अलावा आप ये भी देख रहे हैं कि ये जो नदियाँ निकल के आ रही हैं, जो हिमालय वाली नदियाँ, वो हिमालय वाली नदियाँ, जाहिर सी बात हमने कहा हिमालय पर्वत है, हिमालय घाटी, हिमालय पर्वत मिलेगा, घाटी मिलेगा, तो यहाँ ये जो है इसमें आप कह लीजिए कि नदियों में कई अवस्थाएँ, जैसे खासकर तीन अवस्था बड़ी प्रमुख होंगी, ठीक है। हिमालयी नदियों में जो नदियों की युवावस्था है, जो नदियों की जो युवावस्था है, प्रौढ़ावस्था है और वृद्धावस्था, तीन स्थिति होती है नदी की। जो यंग फ़ेज़ है, मैच्योर फ़ेज़ और ओल्ड फ़ेज़। यानी युवावस्था हमने कहा कि जब नदी अपने पर्वतीय क्षेत्र में होती है और उसका वेग अधिक होता है, याद रखिएगा, जब नदी पर्वतीय क्षेत्र में अपने जहाँ चलती है तो वहाँ वेग शुरुआत में अधिक होता है और वो लंबवत कटाव क्या है, ज़्यादा करती है, ठीक है। ये युवावस्था है जब लंबवत कटाव ज़्यादा करती है, ठीक। इसमें आप देखेंगे कि जल का जो है विस्तार बहुत ज़्यादा नहीं होगा, आयतन ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन गति बहुत तेज होगी, लंबवत कटाव होगा। और आप देखिए इसमें बहुत बड़ी बड़ी स्थलाकृतियाँ, जैसे देखिए गहरे गहरे खड्ड, जिसको आप गॉर्ज कहते हैं, गॉर्ज का निर्माण होगा।
आप कहेंगे इसमें जलप्रपात का निर्माण होगा, क्षिप्रिका का निर्माण होगा, नदियाँ उछलते हुए चलती हैं। इसमें आप देखेंगे कैनियन का निर्माण होगा, ठीक है, वी आकार की घाटियों का निर्माण होगा। तो वी आकार की घाटी, कैनियन और गार्ज, ये सब बड़े गहरे गहरी घाटियाँ हैं। और इनके साथ साथ आप देखेंगे जलप्रपात जो ऊंचाई से गिरता है, फिर नदियाँ उछलते हुए चलती हैं, क्षिप्रिका, तो इस प्रकार से कहीं घुमावदार मोड़ से गुजर रही हैं। तो इस प्रकार से युवावस्था में बहुत सारी जो हस्तलाकृतियों का निर्माण करती हैं। इस प्रकार की युवावस्था की स्थलाकृतियां यहाँ आपको देखने को नहीं मिलेंगी, यानी प्रायद्वीपीय नदियों में इस प्रकार की स्थलाकृतियां देखने को नहीं मिलेंगी। यानी ऐसे गार्ज कैनियन, इस प्रकार से आप देखिए गार्ज कैनियन वी आकार की घाटी आपको कहीं यहाँ नहीं मिलेगी। हाँ, जलप्रपात जगह जगह आपको यहाँ मिल सकता है, जल जलप्रपात जगह जगह मिल सकता है, लेकिन यहाँ इस प्रकार की जितनी स्थलाकृति ज्यादा होगी वैसे। हाँ, good evening Sanjay ji, good evening, आइए सब लोग पढ़िए। तो यहाँ हमने कहा इतनी जो है इसके तुलना में यहाँ इतनी ज्यादा स्थलाकृतियां आपको प्राप्त नहीं होंगी। तो इसीलिए मैंने कहा कि यहाँ जो है लंबाई ज्यादा है, साथ साथ ये तीन प्रमुख अवस्थाओं से, यानी अवस्थाएं तीन अवस्थाओं में नदी गुजरेगी। यहाँ से तीन अवस्थाएं, नदी की तीन अवस्थाएं एकदम प्रमुख होंगी। युवावस्था में भी खूब कटाव हमने बताया आपको सारी स्थलाकृतियां, यहाँ नहीं होगा। प्रौढ़ावस्था और वृद्धावस्था, ठीक है। प्रौढ़ावस्था में आप देखिए घाटियों की जो लंबा चौड़ाई है, घाटियों की चौड़ाई में वृद्धि होती है, तटबंध वगैरह खूब विकसित होंगे, बनेंगे, ठीक है, चौड़ाई में वृद्धि हो जाएगी, मलबा ज़्यादा होगा लेकिन ढोने की जो गति है वो कम हो जाएगी, ठीक है। और वृद्धावस्था में आप देखेंगे कि मलबा ज़्यादा होगा, जल का आयतन ज़्यादा होगा, लेकिन जगह जगह आपको निक्षेप मिलने लगेंगे, क्योंकि जल की गति बहुत कम हो जाती है और मियांडरिंग, नदियां सीधे न जाकर घुमावदार मोड़ों से गुजरती हैं। और इस प्रकार से मियांडरिंग के साथ साथ कई सारी संरचना जैसे गोखुर झील, ऑक्सबो लेक जिसको आप कहते हैं, गोखुर झील है, ठीक है, बाढ़ के मैदानों का जगह जगह क्या है निर्माण करती हैं। तो अलग अलग अवस्थाएं, जबकि यहाँ हमने कहा कि आपको जो अधिकतर नदियां प्रौढ़ावस्था में मिल सकती हैं, युवावस्था बहुत स्पष्ट नहीं है, इतनी ज़्यादा पर्वतीय यहाँ स्थिति, पर्वतीय जो पर्वत हैं ऐसे नहीं है जैसे हिमालय पर्वत है वैसे यहाँ, तो ये भी अंतर देखिए। इसके साथ साथ आप देखेंगे कि जो यहाँ वाली नदियाँ आती हैं वो क्या है, उनमें गाद की मात्रा ज़्यादा होगी, क्योंकि हिमालय से आने वाली, छोटी छोटी बातें सब समझते चलिएगा, गाद क्योंकि ये अंतरों से भी प्रश्न आ सकता है, ठीक है, हालांकि ये मेंस में मुख्यतः आता है, लेकिन फिर भी आप जान लीजिए कई बार क्या होगा, कुछ चार स्टेटमेंट देकर देखिए, इस वैसे तो मान लीजिए हिमालयी नदियां और प्रायद्वीपीय नदियों का अंतर आपके मुख्य परीक्षा का विषय हो गया, लेकिन समझिए कई बार स्टेटमेंट खाली देकर ना, प्री में भी स्टेटमेंट देकर, मेंस जैसे प्रश्न स्टेटमेंट देकर चीजें, कॉन्सेप्चुअल चीजें भी पूछ ली जाती हैं, ठीक है, या ऐसा इसलिए थोड़ा सा इन चीजों को भी आपको एकदम जरूरी है जानना। तो ये सारा अंतर इसके साथ हमने कहा जैसे यहाँ ही हिमालय से निकल कर आती हैं तो क्या होगा, ये हिमालय से जब निकल कर आती हैं तो एक प्रकार से क्या कहेंगे, good evening Sonam, good evening, आइए सब लोग पढ़िए। तो जो हिमालय से निकल कर आती हैं तो इसका मतलब क्या है, हिमालय क्या पर्वत बताया था आपको, नवीन वलित पर्वत है, तो अपेक्षाकृत मुलायम पर्वत, उसका कटाव क्या होगा, ज्यादा होगा, उसका कटाव ज्यादा होगा तो मलबा ज्यादा लेकर आएँगे। दूसरे इधर मैदानी क्षेत्रों से गुजरती हैं, ये भी हकीकत है, तो और मलबा इनको पर्याप्त मिलेगा, तो इनमें अवसादों की मात्रा ज्यादा होगी। जबकि ये आप कहेंगे जो प्रायद्वीपीय पठार की नदियां हैं, कठोर प्रायद्वीपीय भागों से गुजरती हैं, और ये पुराना ग्रेनाइटिक जो है खंड है बहुत पुराना, तो इसका अपरदन ज़्यादा नहीं होगा, इसलिए इनमें क्या है, अवसादों की मात्रा कम होती है। इसीलिए इनसे जो डेल्टा का निर्माण होगा वो बड़ा होगा। जैसे आप देखिए गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा, बड़े डेल्टा, यानी अवसाद ज़्यादा लेकर आएंगे। उसके साथ साथ आप ये भी कहेंगे कि ये जो नदियां हैं इनमें जल की मात्रा भी कंपेरेटिवली ज़्यादा होगी, इनमें जल की मात्रा उनके तुलना में कम होगी। तो यहाँ आप देखिए कि अब ये भी है, इसके साथ साथ ये अंतर्राष्ट्रीय प्रकार की नदियां हो सकती हैं। हिमालय चूंकि ऐसा क्षेत्र है, देखिए हिमालय में क्या है, हिमालय से आने वाली नदियां उसमें आप देखेंगे तिब्बत से भी आती हैं बहुत सारी, तो तिब्बत अभी तो वर्तमान में चाइना का भाग है, तो इसका मतलब देखिए चीन, और उसके बाद हमने कहा कि मान लीजिए कि जैसे नेपाल वाले क्षेत्र से निकलकर बहुत सारी आती हैं तो नेपाल, फिर आप देखिए भूटान वाले क्षेत्र से आती हैं तो भूटान, ठीक है। इधर आप देखिए यहाँ से जो निकलकर हिमालयी क्षेत्र से आती हैं तो इसमें पाकिस्तान में भी जाती हैं, भारत के बाद इधर बांग्लादेश में भी जा सकती हैं इधर। तो आप इस वाला जो क्षेत्र आप देख रहे हैं इसमें आपको कई सारी नदियां हैं, जैसे आप देखिए सतलज, सतलज हो गई, सिंधु हो गई, इनका संबंध आप देखिए तिब्बत से यानी चाइना से कह लीजिए, भारत से और इधर आपका पाकिस्तान तीनों से है। वैसे इधर देखिए ब्रह्मपुत्रा का तीन, चीन जो है तिब्बत से और इधर भारत से और बांग्लादेश सबसे है। तो ये अंतर्राष्ट्रीय प्रकार की नदियां हैं, तो जो जल विवाद होगा वो भी कैसा होगा, अंतर्राष्ट्रीय, ठीक है ना। तो उत्तर भारत की जो नदियां हैं हिमालयी, उनमें अंतर्राष्ट्रीय विवाद की संभावनाएं हैं, जबकि भारत में इधर जो नदियां नीचे हैं वो क्या है, अंतर्राज्यीय विवाद है, क्योंकि यहाँ अंतर्राष्ट्रीय कोई सीमा तो है नहीं प्रायद्वीपीय भारत में, तो अंतर्राज्यीय विवाद, एक राज्य से दूसरे राज्य के बीच विवाद, ये भी आप देखिए, ठीक है। तो इनको आपको समझना, ये सारी चीजें हैं। इसके साथ साथ आप देखेंगे कि जैसे <clears throat> अधिकतर वैसे ये भी मैक्सिमम इधर की नदियां भी डेल्टा बनाती हैं, ये भी जो नदियां हैं इसमें जो है डेल्टा बनाती हैं, हालांकि अलग है, दो नर्मदा और तापी एस्चुरी का निर्माण करती हैं, जो नदमुखों का निर्माण करती हैं, ठीक है, तो ये भी है। तो कुल मिलाकर आप देखेंगे कि ये जो क्षेत्र है ये वाला, ठीक, ये यहाँ उत्तर भारत में मैदानों में नहरों का विकास क्या है, आसानी से होता है। यहाँ नहरों का विकास आसानी से नहीं होगा, कठोर भूभाग है। उसके साथ साथ इधर आप देखिए कि ये वाले जो क्षेत्र हैं इसमें जैसे नहरों का विकास हमने कहा पर्याप्त होगा, तो नहरों का विकास पर्याप्त होगा तो सिंचाई के लिए इनकी उपयोगिता काफ़ी ज़्यादा होगी, ठीक है। ये जलोढ़ नए नए मैदान लाकर जलोढ़ मैदान या उपजाऊ मृदा का क्या है निर्माण करती हैं, ठीक है, मलबे का जमाव से, तो ये भी एक चीज़ें हैं। तो ये जो आपका ये प्रायद्वीपीय प्रायद्वीपीय और हिमालयी नदियों का जो अंतर है वो आप देख रहे हैं कि काफ़ी कुछ मामले में क्या है, एक दूसरे से क्या अंतर इसमें स्पष्ट दिखता है।
लेकिन अब इनको आप देखें कि उपयोगिता के आधार पर तो उपयोगिता दोनों इनकी इनकी, ठीक है। आगे हम लोग बहुत सारे परिवहन मार्गों की बात करेंगे तो नदियों की उपयोगिता चाहे वो प्रायद्वीपीय भारत में हो चाहे उत्तर भारत की हो, परिवहन के दृष्टिकोण से भी क्या है इनकी काफ़ी उपयोगिता है। परिवहन के दृष्टिकोण से काफ़ी इनकी उपयोगिता है, ठीक है। लंबी दूरी तय कर सकते हैं, खासकर उत्तर भारत की नदियां मैदानी भागों से ज़्यादा। इन पर कई सारी जगह आप देखेंगे इंडस्ट्रीज वगैरह हैं, क्योंकि जल बहुत महत्वपूर्ण है किसी भी उद्योग के लिए। विद्युत निर्माण कई सारी बहुउद्देशीय परियोजनाएं हैं, अलग से उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। बहुउद्देशीय परियोजनाएं हैं, उसमें बहुउद्देशीय परियोजनाओं में बहुत सारी चीज़ें आती हैं। जल विद्युत का निर्माण आता है, ठीक है, जल विद्युत का निर्माण आता है, सिंचाई की सुविधा के लिए आता है, मृदा संरक्षण के उसमें बहुत सारे प्लान हैं, ठीक है, बहुत सारा, और बायोडाइवर्सिटी के लिए बहुत सारे प्लान हैं, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। पेयजल का भी हो सकता है, उसमें व्यवस्था हो सकती। तो कुल मिला जुला कर <clears throat> नदियों का रोल बहुत महत्वपूर्ण है, भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। और अब आते हैं हम लोग एक एक करके, पहले हम लोग हिमालयी नदी तंत्र के बारे में देखेंगे, समझेंगे, आगे बढ़ेंगे, और फिर प्रायद्वीपीय जो नदियां हैं भारत में, नदियों का जाल है भारत में, ठीक। तो एक एक करके आइए चलिए देखते हैं और समझते हैं। तो पहले चलिए हम लोग बात करेंगे उत्तर भारत की नदियों को एक एक करके देखते हैं। आइए चलिए, अब देखिए आपकी सिंधु नदी, ठीक है, सिंधु नदी की बात कर रहे हैं। आइए एक एक करके, एक एक करके हम लोग जो है नदियां, जो हमने कहा पहले उत्तर भारत की नदियां जो हिमालयी नदियां हैं उनको एक एक करके देखेंगे, देखते रहिएगा, समझते रहिएगा। सारी जो संबंधित नदियां हैं उनको भी हम लोग देखेंगे। अब इसमें आप देखिए ये जो है ये नदी आप इंडस देख पा रहे होंगे, इंडस देखिए, इंडस का जो उद्गम है सिंधु नदी, इसको इंडस, इसी को सिंधु, सिंधु नदी आप देख रहे हैं। ये मानसरोवर जो ये कैलाश श्रेणी में सिंधु नदी का उद्गम कैलाश श्रेणी आप देख रहे हैं, ये कैलाश श्रेणी है। कैलाश श्रेणी याद रखिएगा, कैलाश श्रेणी तिब्बत के पठार पर स्थित है। पहले ही बताया कि पार हिमालय का भाग है और तीन महत्वपूर्ण नदियों का उद्गम वहीं से होता है। ठीक है, तीन महत्वपूर्ण नदियों का उद्गम वहीं से होता है। तो उसमें देखिए पहली सिंधु है, एक सतलज की भी उद्गम यहीं से है और यहीं के बगल से देखिए आप ब्रह्मपुत्रा की भी है। तो यहाँ बात कर रहे हैं सिंधु, तो सिंधु नदी जो आप देखिए कैलाश मानसरोवर के जो है कैलाश श्रेणी के मानसरोवर झील के पास सिंगी खम्बेन लिखा होगा, देखिए सिंगी खम्बेन, सिंगी खम्बेन, या इसी को बोखरचू भी बोलते हैं, बोखरचू, बोखरचू। तो कैलाश मानस मानसरोवर जो कैलाश श्रेणी है उसके मानसरोवर जो आप देख रहे हैं कैलाश मानसरोवर लेक, वहां हमने कहा सिंगी खम्बेन या बोखरचू से जो है यहाँ देखिए यहाँ से निकट से यहाँ निकलती है और निकल कर ये पहले जो है आप देखिए निकलती है पहले पश्चिम में, फिर उत्तर पश्चिम की तरफ। ठीक है, यहाँ आप देखिए लेह लद्दाख, पाकिस्तान भारत में लेह लद्दाख वाला जो भाग है देखिए लेह लद्दाख, उसमें ये प्रवेश करती है और यहाँ से ये दो श्रेणियों के बीच से, किसके, जास्कर और लद्दाख, दो श्रेणी के बीच, यह लद्दाख श्रेणी है उत्तर में, दक्षिण में जास्कर श्रृंखला है इसके, जास्कर, जास्कर और लद्दाख दो श्रेणियों के क्या है बीच से बहती हुई, दो श्रेणियों के बीच से बहती हुई। यहां देखिए आप ये वाला जो एरिया है ये लंबा ऐसे आप देखिए बहुत लंबी दूरी तय करेगी, ये गिलगित है। कहां पहुंची ये गिलगित, पीओके आप जानते हैं, आपको बताया था गिलगित जो पीओके है पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर, उसका हिस्सा है इस समय गिलगित। और यहां पहुंचकर देखिए अचानक तेजी से मुड़ती है दक्षिण की तरफ, और यहां जो तेजी से ये मुड़ती है, ठीक है, ये आप जो देख रहे हैं तेजी से ये मुड़ती है, यहाँ ये पर्टिकुलर इस एरिया में जो यहाँ तेजी से इसका घुमाव है, यही आप देखेंगे क्या निर्मित होता है, यही निर्मित होता है आपका सिंधु गार्ज, सिंधु गॉर्ज, सिंधु महाखड्ड, एक गहरी लंबी खाई। इसको, इसकी तुलना हेयर पिन से करते हैं, यू आकार देखो तेजी से मुड़ा हुआ है तेजी। और यहाँ फिर ये दक्षिणी होते हुए फिर यहाँ देखिए, ठीक है, ये एलओसी है आपका, जो ये भारत की सीमा मत समझिएगा, एलओसी है, ठीक है, यहाँ तक जो आई है एलओसी है ये, ठीक है। अभी आप देखिए कि इसमें क्या है, यहाँ से ये फिर ये पाकिस्तान चली गई और पाकिस्तान में आप देख रहे हैं एक लंबी दूरी तय करती है, पाकिस्तान में एक लंबी दूरी तय करते हुए अंततः जो है पाकिस्तान में कराची जो पोर्ट है, पत्तन है, कराची से पूरब में, कराची से पूरब में ये कहाँ अरब सागर में जाकर गिर जाती है, ठीक है। तो कुल लंबाई इसकी कितनी है? इसकी कुल लंबाई आप देखेंगे लगभग 2880 किलोमीटर। इसकी कुल लंबाई 2880 किलोमीटर 2880 किलोमीटर इसकी कुल लंबाई 2880 किलोमीटर है। लेकिन भारत में इसका इतना विस्तार नहीं है, लेकिन भारत में केवल 1114 किलोमीटर जो है इसकी कुल दूरी, कुल इतनी दूरी है। लेकिन भारत में, भारत में हमने क्या कहा, 1114, 1114 किलोमीटर। भारत में इसका प्रवाह 1114, 1114 किलोमीटर ही केवल है, ठीक है। याद रखिएगा ये बहुत ही महत्वपूर्ण नदी है। और ये नदी आप देखिए सिंधु, इंडस, आप देखिए सिविलाइजेशन, हिस्ट्री आप पढ़ते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता कहते हैं, तो ये पूरा जो क्षेत्र है वो पुरातन सभ्यताओं में से एक है, ठीक है। ये पूर्ववर्ती नदी है और ये जाहिर सी बात है हिमालय के उत्थान से पहले इसका उद्गम हुआ करता था। आपको बताया था ग्रेटर हिमालय के उत्तर में आपको बताया था कि Indus Tsangpo suture zone, Sindhu Tsangpo suture zone, तो उसमें ये जो इसका जो फ्रैक्चर जोन है जिससे होकर ये बहती है पहले से ही था। हाँ, ये जान लीजिए कि इसका स्थान पहले और इधर था, यानी पहले जो अभी जहाँ गिरती है पाकिस्तान में हमने कहा कराची, उसका ये पहले इधर आप देखिए भारत में जो गुजरात के आसपास से जाकर माना जाता है गिरती थी। जब इंडियन प्लेट जाकर यूरेशियन प्लेट से टकराई तो वहां माना जाता है उसी दौरान यहाँ जो पंजाब जो है, पंजाब में अगर आपने कभी पढ़ा होगा, पंजाब में एक पोतवार का पठार है, ठीक है, पंजाब में एक पोतवार का पठार है, कहा जाता है उसमें उत्थान हुआ और फिर इसका डायरेक्शन क्या है, थोड़ा सा पश्चिम की तरफ, यानी यहाँ से थोड़ा घूम कर ये इसका रास्ता बदला और पश्चिम की तरफ ये जो है थोड़ी शिफ्ट हो गई, ठीक है। चलिए, तो ये नदी हमने कहा इतना। अब इसमें देखिए ये जो नदी है सिंधु, <coughs> भारत और पाकिस्तान के बीच आप देखिए सिंधु नदी जल समझौता भी हुआ है, ठीक है। तो ये भारत, चूंकि यहाँ से भारत से होते हुए पाकिस्तान, और पाकिस्तान की आप देख रहे हैं जीवन रेखा, लाइफलाइन है, क्योंकि अगर यही नदी हटा दिया जाए तो पाकिस्तान पूरा रेगिस्तान एक प्रकार से हो जाएगा। तो पाकिस्तान में जो नदी पूरा सिंधु नदी और उसकी सहायक नदियां ही हैं, खासकर सिंधु और सहायक, यही मुख्य जीवन है वहाँ का, ठीक है। नहीं तो वहाँ भी क्या राजस्थान की तरह वो आप देखेंगे, ठीक है, पूरी तरह से हो सकता है कि वहाँ भी पूरी तरह से स्थिति क्या है बदल जाए अगर ये नदी खत्म हो जाए, तो इसकी उपयोगिता बहुत ज़रूरी है उसके लिए। अब ये देखिए इसमें बहुत कई सारी इसकी सहायक नदियां हैं, इसको भी देखेंगे हम लोग, याद करेंगे एक एक करके। कुछ बड़ी सहायक नदियां हैं और कुछ छोटी छोटी, सबको आपको समझना है। जो बड़ी सहायक नदियां हैं इनको जैसे आप कहते हैं पंजाब, तो पंजाब मतलब पंज धन आब, पांच आब मतलब जल होता है, तो पांच नदियों का, तो उसमें पांच नदियों में उत्तर से दक्षिण समझिएगा, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं पांच नदियों में सिंधु तो है ही है, सिंधु के बाद आप देख पा रहे होंगे झेलम, कौन सी? झेलम, ठीक है, झेलम, ये आपकी झेलम, ये इसी पर डल झील आप जो देख रहे हैं, वुलर झील वुलर झील इधर आप देखिए, वुलर झील इसी पे है। तो झेलम, ये देखिए झेलम, बताते हैं कहाँ कहाँ से। फिर आप देखिए चेनाब, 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 फिर आप कहते हैं रावी, ठीक है। और उसके बाद आप देखिए ब्यास है, हालांकि ब्यास सतलज की सहायक है। और इधर से आप देखिए यहां से फिर से हो गया राकसताल के आसपास, इधर देखिए निकल रही इधर सतलज। तो यानी आप कह सकते हैं इधर से सिंधु, झेलम, चेनाब, ठीक है, रावी, व्यास, सतलज, रावी, सतलज, ब्यास जो है सतलज की सहायक। तो पांच ये नदियां जो हो गई, ठीक है, आप देख रहे हैं इसी की सहायक है। सोनम नोट्स आपको भेजा जाएगा, ठीक है ना, नोट्स नोट्स के लिए परेशान नहीं होना है। और बेटा ऐसा है ना कि इतना टाइम रहता है हाथ चलाने के लिए, क्या कर इतने धीरे धीरे पढ़ा रहे हैं, तो जो चीजें हैं उसको आप बनाते चलिए। नोट्स की आप टेंशन मत लीजिए, नोट्स आपको भेजा जाएगा, पहले से ही कह दिया गया ना, नोट्स जो है भेजा जाएगा। रही बात नोट्स बनवाने की, तो उसमें एक जो अच्छा विद्यार्थी होता है, जब इतने आराम से चीजें चल रही हैं तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप नोट भी कर सकते हो, ठीक है ना। बाकी जो नोट्स और कह रहे हैं वो आपको भेजा जाएगा, प्रिंट कॉपी क्या पूरा नोट आपको मिलेगा, ठीक है। तो नोट्स के लिए परेशान ना हो। बाकी आप जो पढ़ते दौरान एटलस लेकर बैठिए, हमने पहले ही कहा था, एटलस लेकर बैठिए, आराम से पढ़ा रहे हैं, कोई जल्दबाजी नहीं है, उसमें आप चीज़ों को देखते चलिए, ठीक है। और बैठ कर ही पढ़ रहे होंगे ना, तो उसको चीज़ें हाथ से जो चीज़ें जो इंपॉर्टेंट हैं, इतना वक्त रहता है कि नोट करते चलिए उसको, ठीक है। तेज तरह जो भी विद्यार्थी है वो इतने लेक्चर में ही सारी चीज़ें बना ले, लेकिन आपको नोट्स मिलेगा। तो यहाँ जो चीज़ें हैं उसमें आप हाथ चलाते रहिए, बनाते रहिए, बाकी जो नोट्स है वो आपको मिल जाएगा, उसके लिए परेशान नहीं होना। चलिए ध्यान दीजिए मुद्दे पर, चीज़ों पर। तो हमने कहा अब इसमें आप देखिए जैसे जो झेलम है, झेलम आप देख रहे हैं, इसका उद्गम कहाँ से है? झेलम का उद्गम आप देखिए श्रीनगर कश्मीर में जो है, कश्मीर से है। और यहाँ कहा जाता है एक वेरीनाग नामक झरना है, वेरीनाग। तो कश्मीर में वेरीनाग नामक झरना जो है, वेरीनाग, ठीक है, वेरीनाग नामक झरना है, वहां से जो है वेरीनाग नामक झरने से इसका जो है संबंध है, वहीं से निकलती है। और वहां से हमने कहा निकल कर ये देखिए आप कश्मीर में एक दूरी तय करते हुए फिर पाकिस्तान में, ठीक है, प्रवेश कर जाती, पाकिस्तान में आगे प्रवेश कर जाती। तो झेलम जो है इसकी एक प्रमुख नदी है झेलम। और झेलम हमने कहा कहाँ से? वेरीनाग कश्मीर में इसका उद्गम वेरीनाग।